इस्राइल स्ट्राइक में क्या हेजबुलाह की चीफ की बेटी की मौत हुई है क्या नस्रल्लाह के भी मौत पर सेस्पेंस बरकरार है नमस्कार बहुत स्वागत है आपका न्यूस जटीन के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में महुरी नुए आदब जैसा कि आपको मालूम है कि लगतार इस्राइल लेबनान के आसपास के लाखों में हमला कर रहा है और हाली में एक बहुत बड़ा हमला किया गया है बेरूत में हाल ही में एक मातपपोर बैठाख हुई यूएन की इस बैठाख में जैसे ही प्रधान मंत्री बिंजामिन नेतन्याहू ने अपनी स्पीश पूरी कि उसके ठीक एक से डिर घंटे के अंदर बेरूत में जोरदार लगतार धमाके हुए मिसाइल हमले हुए हैं और इस हमले में कहा जा रहा है कि छे लोगों की मौत हुई है साथे साथ नबे से जादा लोग खायल हुए हैं लेकिन ये जो मौत के आंकडे सामने आ रहे हैं इनमें चुकाने वाली बाती है कि हिस्पूला के चीफ की बेती जैनप की मौत की बात कही जा रही है और ये भी पर हिजबुला की ठिकाने पर लिम्नान के जिस जगह पर यानि की बेरूत में हमला किया गया है वहाँ पर हिजबुला की कई जो बड़े उच्च अधिकारी थे जो संगटर के बड़े कई करता धरता थे उन सबकी वहाँ पर मीटिंग होती थी और इसराइल को इस बात की जान लगाया गया है जहां पर मीटिंग होने की जानकारी इसराइल को मिली थी पिछले लंबे समय से इंतजार कर रहा था इसराइल की कब यहां पर मीटिंग होगी और यहां पर धमाका होगा ताकि सीधे तोर पर जो हिजबुला के जो मजबुत जो हाथ हैं उनको खत्म किया जा सके जानकारी है कि नसरल्लाह की बीटी जैनप की भी मौत हुई है और उसके शब को भी बहाँ निकाला गया है ऐसा दावा किया जा रहा है मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक तो वहीं दूसरी तरफ नसरल्लाह से भी संपर्क नहीं हो पाना एक बहुत बड़ा सस्पेंस बना ह हुआ है क्योंकि काफी वक्त हो चुका है और अभी तक हिजबुलाह के जो अधिकारी हैं जो संग्ठान के अनलोग है वो अभी तक नसरल्लाह से संपर्क नहीं कर पा रहे हैं और यहीं कारण है कि अब थोड़ा सा देह्शा का महौल हिजबुलाह के संग्ठान में मचा रहा है वो जोिलाके वो बिए आपको बता दें में başka में हमड़ा करने के बाद सी इसराइल ने दफियाद शेहर में रहनें वाले लोगों को तुरंत ही हाली कर सकता है और यहीं कारण कि बैठा के बाद जो हमना हुआ है इसमें दावा किया जा रहा है कि इस बात की पुष्टी की है कि इस हमले में मलवे में जैनाप का शब मिला है जिसको कबजे में ले लिया गया है और आगे की जाच फिलाल यहां पर हो रही है तो वहीं हेजबुला चीफ के जिंदा बचने पर लगातार सस्पेंस है यानि कि नसरल्ला का अभी तक कोई खोच खबर नहीं हो पाई उनसे कोई संपर्क नहीं हो पा रहा है और इसको लेकर जो इसराइली अधिकारी उन्होंने इस पस्ट किया है कि हेजबुला की टॉप हमला किया गया है और इस हमले की मौजूद्गी की जानकारी इस्राइल को थी और यही कारण है कि मौणान निशाना साथा गया वहाँ पर जिल लोगों की मौत हुई है उनके शब पूरे छट विच्छत हो चुके हैं जो लोग खायल हुए उनकी हालत बहुत जादा नाजुद मनी हुई है फिलाल जिप्ती होसन एहमर्द इसमाईल मारे गए हैं और इस्राइली सेना के मताबिक उनका कहना है कि हमले में हिजबुला की मिसाइल यूनिट के कमांडर मुहमद अली इसमाईल और जिप्ती होसन एहमर्द इसमाईल मारे गए हैं दो लोग मारे गए हैं इसकी पुष्टी इसराइल के अधिकारी कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ क्या ज्याडम मारी गई है मलवे से शब जरूर मिला ये कहा जा रहा है और दूसरी तरफ नस्रलाह कहां पर है उसको लेकर भी लगतार अब खोजबीन हो रही है क्योंकि जो बैठक के दौरान क्या कुछ निकल कर आता है ये भी लगतार आपको बताते रहेंगे फिलहाल इसराइल का लगतार हमला काफी चौकाता है क्योंकि इसराइल ने पहले साफ कर दिया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो आक्रामा कौट जादा हो सकते हैं यानि कि अभी ये ज कुछ सकत कदम उठाए जाने की बाद भी कही जा रही है लेकिन फिलहाल अभी तक तो कोई ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है लगतार हमले जारी ही दोनों ही तरफ से लेबनान के बेरूत में जोरदा धमाका हिजबुल्ला के हैड़क्वाटर पड़े सीधे हमलाता ही जुरा भी मिल में जाने डो जाए जागतार है विर कैंज होस्तर परहल्य है झाल में यार्फीझ एंपनान क alarmist कि फिल प्ली जा़तार अीन रद फिल्तर हैं भी में लेक्स नोर्वे हमले सीधाथ.